हर लोय में एसके अप्लेच्श निए गजेत है यह सुगर को इन यूरीन के अंदर हम यह पता लगाते हैं उसके अंदर सुगर आ रही है या नहीं है । तो कि कि लिए तेस्ट किया जाता है तो आये देखते हैं इसकी डेफिनेशन वेनेडिक्ट्सी टेस्ट प्रजय सोब रिदूसिंग सूगर यानि कि जो बैटक्टि टेस्ट होता है यह कौन सी सुगर को तो और ये स्था stessoन करता है जैसे कि कौन टेस्ट करते हैं कोई सब्सक्राइब ये में पना घ्री आजंती इसं पर आता है या फिर तो और की निक्सका मिक्सर होता है तो जो बेनेडिक्स जो रियेजेंट होता है वो सोडियम कार्बोनेट ठीक है सोडियम सिट्रेट और कोपर सल्फेट डोट 5-2 यानि कि सोडियम कार्बोनेट प्लस अपना सोडियम सिट्रेट और कोपर सल्फेट पेंटा हाइड्रेट यानि कि कोपर सल्फेट के साथ 5-2 है ना इन्हें सब का जो मिक्सर है इसको हम बोलते हैं बैनेडिक्ट से री एजेंट जो कि सबसे इंपोटेंट होता है इस टेस्ट के लिए इसके अलावा और क्या इकिमेंट चीए आप आपो चीए यूरीन सेंपल जिस पेसेंट का आपको टेस्ट करना है उसका यूरीन सेंपल हमें कलेक्ट करना है नेक्स्ट वन हमें क्या चीए पिपेट चीए जिससे हम उस सेंपल को लेके ठीकर टेस्ट में डालके इस टेस्ट को हम प्रोसीजर को आगे फरदर आगे फॉल करते हैं नेस्ट देखते हैं प्रिंसीपड इन काम करता है इसका प्रिंसीपल क्या है ग्लूपर सुगर फ्रक्टो खोंड इसको और यह क्या करेगी अपना जो copper sulfate है इसको reduce कर देगी इसको convert कर देगी किसके अंदर copper oxide के अंदर convert कर देगी लेगिन condition क्या होने चाहिए कि यह जो सारी के जारी जो reaction है यह alkaline medium में होनी चाहिए ठीक है तो इसका principle को अगर मैं इसकी equation बनाऊं तो जो अपना copper sulfate है ठीक है इसको यह किसमे convert कर देगी copper oxide के अंदर convert कर देगी अगर मालो urine के अंदर reducing sugar प्रजेंट है तो जो सुगर है तो copper sulfate के साथ reaction करेगी reaction करते ही इसको किसमें convert कर देगी copper oxide के अंदर convert कर देगी पहले जो अपना copper sulfate था वो केसा था यलो था लेकिन बाद में वह जो है वो केस हो जाएगा ब्रीक कलर का हो जाएगा यानि कि अपनी जो इट का जैसा जो रेड कलर का जो कलर रहा हो उसमें देखने को मिलता है लेकि condition क्या है कि यह कौन से medium में होना चाहिए alkaline condition के अंदर होना चाहिए ठीक है तो यह इस principle पर काम करता है यानि कि जो अपना है reducing displacement reaction पर क्या करता है अब यह procedure कैसे करना है इस टेस्ट का तो सबसे पहले क्या करना है तेक 5 ml बेनेडिक्स रियेजेंट जो आपको पांच एमेल जो है बेनेडिक्स रियेजेंट लेना है और इसको मिक्स करना है किसके साथ 0.5 ml यूरीन के साथ या फिर अगर आप मेजर में ना कर पाओ तो आपको के लिए ड्रोप लेनी है 8 जो पीपेट से हम ड्रोप लेंगे आपको क्या करना है प्रोटीन फ्री जो दुलेम सोरी दुल उसको मिक्स अपक्रणना किसके साथ बेनेडिक्स सबस्त्रीं बेनेडिक्स प्रण करंगे तो यह जो है अगर रिडूशींग्सूग देगी अगर नहीं तो खालर चैंज नहीं होगा देखते हैं रिजल्ट का यहां प्रोसिजर किया अपके रिजल्ट आने वाला तो अगर इसको थंदा कने बाद अपने पास ब्लू कलर आता है जो सोलुशन अपने पास बना है अगर से अगर को रहा है तो निल यानि कि उसके किसी भी परकार की reducing sugar present नहीं है पर अपना जो टेस्ट वो क्या है negative माना जाएगा ठीक है अगर कलर के सा रहा है तो reducing sugar उसके अंदर है लेकि small amount में बहुत कम मात्रा में reducing sugar urine के अंदर present है अगर orange yellow जिस color आ रहा है अगर कलर आ रहा है तो reducing sugar है लेकिन थोड़ी moderate concentration में है लेकिन अगर ब्रीकिर रेड आ रहा है यानि इट के color के जैसे रेड कलर अगर उसमें आ रहा है तो large amount के अंदर अपने reducing sugar जो sugar है उसके अंदर present है और टेस्ट जह है वह very positive माना जाता है इस प्रकार सी जो है हम urine के अंदर reducing sugar का presence के लिए बेनेडिक्स टेस्ट करते है जिसमें में इसकी definition देखे इसके equipment देखे प्रोसीजर देखे प्रिंसिपल्स देखे और साथ में रिजल्ट भी देखे अगर आपको वीडियो ची लगी हो तो लाइक से रों सब्सक्राइब करिए थेंकिए फर वाचिंग इस वीडियो